हलो फ्रेंट चलो हम आज के करेंड के क्यूशन की बात कर लेते हैं क्यूशन नमर वन देखते हैं बारत की पहली मैला पीछ क्यूरेटर कौन मनी है तो करेक्ट आंसुरोब का जिस्जिता कल्यान हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट क्यों सुनपन देखते हैं कि महराष्टर बोशन पुरुसकार दोजार तेवी से किसे सम्मानित किया गया है तो ये किया गया है असोक सराफ को आप्सन भी है वो आपका करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट है हाली में DRDO ने किस स्वदेशी लेजर हतियार के परिक्षन करने की गोशना की है तो वो दुरगा टूकी की है ऑप्सन सी है वो आपका करेक्ट होगा नेक्स्ट है कि किस देश की निजी कमपनी ने चांद पर अपना पहला कोमर्सियल अंत्रिक्षियान उतार के इतिहास रचा है तो अमेरिका ने ओप्सन भी है वो आपका करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट है हाली में अफेटी अपने किस देश को वीती अपराद निगरानी की सूची से बाहर कर दिया है तो स्यूक्त अरब अमीरात को अप्सन भी है वो आपका करेक्ट होगा नेक्स्ट है कि महारास्टर के मुख्यमंत्री ने वर्ष 2023 के लिए गर्ण समरागी लता मंगेश्वर पुरसकार से किसे सम्मानित किया है तो वो किया है सूरेश वाडगर को अप्सन ए है वो आपका करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट है फरवरी 2024 में पुर्वा लोग सबादेक्स वनोवर जोसी का निदन हो गया है ये किस राज़े की मुख्यमंत्री रह चुके है तो ये महारास्टर राज़े के मुख्यमंत्री भी रह चुके है नेक्स्ट है की खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2024 में सबसे अधिक पदक किस ने जीती है तो वो सेना ने जीती है उप्सन ए है वो आपका करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट है परधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने अमरित बारत स्टेशन योजना के तहट कितने रेल्वे स्टेशनों के पूर्णे विकास के आदार सीला रखी है तो 554 रेल्वे स्टेशन ओप्सन ए है वो आपका करेक्ट हो जाएगा सिक्षा मंत्राले ने 2024-25 स्टर के एकक्षा फरस्ट में परवेस की आयू कितनी निर्दारित किया तो इन्होंने 6 वर्स से अधिक आप्सन ए है वो आपका करेक्ट होगा नेक्ष्ट है कि UGC के द्वारा बिहार के इंदरी विस्पर विद्याले को किस स्रेणी का दर्जा दिया गया है तो विऴार विद्याले को स्रेणी 1 का दर्जा मिला है आपका ओप्सन C करेक्ट होगा फर्वरी 2024 में परपल उत्सव कहां मनाया गया तो ये अमरित उद्यान नहीं दिल्ली में मनाया गया option A है वो आपका correct होगा तो friends आज की class आपको कैसे लगी I hope सभी को अच्छी लगी है अगर अच्छी लगी तो class को like and share कर दीजी अगर आप पूरा वीडियो व्याक है सही जानना चाते हो तो अपना चेनल है gt campus उसको subscribe कर लीजिए ठीक है वहाँ playlist में जाके आज का current चेक कर लीजिए सभी को धन्यवाद